Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, टाइकिंग सोच रहा होता है अगर मैं अपनी पावर को कम कर दूंगा तो वाटर कंडेंसेशन demon जो है वो मरेगा नहीं और एक दूसरी फॉर्म लेगा और ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। मैं देखना चाहता हूँ कि ये कैसे हैंडल करेगा। फिर तभी हमें मुहा जी दिखाया तब वो बोलता है काफी टाइम हो गया वो अंदर गए हैं, ऐसा लग रहा है कि इन लिटिल गाइस के लिए जो वाटर कंडेंसेशन demon है वो अभी भी डिफिकल्ट है डील करने के लिए। चलो भूल जाता हूँ, अगर कुछ हो गया उनको तो मुश्किल हो जाएगा, मैं कैसे एक्सप्लेन करूंगा ब्रदर चुनचुन को। तभी मैं दोबारा फाइट का सीन दिखाता है और जो वाटर कंडेंसेशन demon होता है वो आई शार्ट्स को भेज रहा होता है। वो टेन बोलता है क्या चल रहा है यहाँ पे। टाइकिंग सोच रहा होता है अगर मैं कमजोर दिखना चाहता हूँ तो मेरे को मतलब करना पड़ेगा कुछ। वो खुद ही ऐसे ही इंटेंशनली आई शार्ट से इंजर हो जाता है। वो टेन बोलता है लॉर्ड टाइकिंग तुम ठीक हो क्या। तभी कोई उसके हाथ को पकड़ लेता है। वो टेन पीछे की तरफ देखता है वो एक आइस का demon होता है। वो टेन सोच रहा होता है क्या ये चीज आइस से बनी हुई है। तभी उसका हाथ फ्रीज होने लग पड़ता है। वो सोच रहा होता है नहीं, मैं फील कर सकता हूँ कि जो पावर मेरे हाथ में वो जा रही है वो पूरे उसके आर्म में फैलने लग पड़ती है। वो सोच रहा होता है कि मैं अपनी sword को यूज नहीं कर सकता हूँ, मैं तो इस आइस से भी अपना हाथ नहीं छुड़ा पा रहा हूँ, कि मेरे को पावर ऑफ स्लेट यहाँ पे यूज करनी पड़ेगी। टाइकिंग ऐसे नीचे गिरा होता है, सोच रहा होता है कि तुम नहीं भाग सकते हैं ना, चलो मैं देखता हूँ तुम क्या ट्रम्प कार्ड यूज करोगे अपना। वो टेनमिंग सोच रहे होते नहीं, डोंगफांग टाइकिंग अभी भी नीचे गिरा हुआ है, अगर मैं पावर ऑफ स्लेट को यूज करूंगा तो डेफिनेटली नोटिस कर लेगा, फिर जो भी हमारे एफर्ट्स है वो वेस्ट में चले जाएंगे। वो कुछ प्रॉब्लम में होता है। वो सोच रहा होता है क्या मैं कोर में घुसूं और फिर power of soaring snake sword use करूं। तो वो जो demon होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, पूरा जो ग्राउंड होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, वो बाकी सभी बाहर आ जाते हैं। टाइकिंग बोलते हैं लॉर्ड मू क्या तुमने हमें बचाया। मोहे जी बोलता हाँ, ऐसी बात नहीं कि मैं तुम्हारी स्ट्रेंथ में विश्वास नहीं करता हूँ, पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज इस मिशन के दौरान यही है कि तुम सभी सेफ रहो। डोंगफांग टाइकिंग सोच रहा होता है कि ऑलमोस्ट हो ही गया था। मोहे जी बोलता है काफी टाइम हो गया है तुम अंदर थे, अब जो सिचुएशन है वो god डोमेन में सही नहीं है, तो इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है अब इस demon रीजन को कंट्रोल में लाना, तुम यहाँ पे गलती नहीं कर सकते हो। वो टेन बोलता है कि जो फॉर्म और अटैक स्टाइल था वाटर कंडेंसेशन demon का वो उन सभी मॉन्स्टर से डिफरेंट था जो भी हम जिनसे भी मिले हैं। मोहे जी बोलता है क्योंकि ये सब कुछ उसके जो पुरानी स्टोरी है, लेजेंड है, उससे रिलेटेड है। पुरानी स्टोरी में जो जुआनबी की थी, जो वाटर कंडेंसेशन demon था वो ओरिजिनली एक अंधी लड़की थी जिसके पेरेंट्स एक एक्सीडेंट में मारे गए थे जैसे वो पैदा हुई। जो विलेज के लोग थे वो ये फील करते थे कि जो ब्लाइंड गर्ल है वो एक तरह से कर्स्ड है, मतलब बुरी लक को लेके चलती है, इसलिए वो पूरी तरह से उसे अकेला छोड़ दिया उन्होंने और ऐसे मतलब निकाल दिया वहां से। वो अकेले बच गई थी, ऐसे वो रोती रहती थी लेक के पास जाके। एक विंटर में जो ब्लाइंड गर्ल थी वो उसने एक्सीडेंटली कमजोर आइस के ऊपर पैर रख दिया था और वो नीचे गिर गई। मतलब लेक शायद फ्रीज हुआ होगा, एक बार ऐसे ही गिर गई होगी। फिर ऐसे उस ठंडे से पानी में वो जो ब्लाइंड गर्ल थी, मतलब अंधी लड़की थी, वो अपने लाइफ के एक्सपीरियंस को बार बार सोच रही थी। जो कोल्डनेस थी उसकी हर्ट की वो उसकी पावर में कन्वर्ट हो गई और ऐसे वाटर कंडेंसेशन demon बना। जो वाटर कंडेंसेशन demon है वो ऐसे लोगों को इल्यूजन में डालता है और एक तरह से पागल करने की कोशिश करता है। वो बचपन से ही ब्लाइंड थी तो वो लोगों की स्क्रीम्स को सुनना चाहती है जैसे वो पागल हो जाते हैं। टाइकिंग बोलता है मुझे माफ कर दो टियानजियान, मैं ऐसे केयरलेसली इंजर हो गया पहले और मैं तुम्हें नहीं बचा पाया। टियानजियान बोलते ये ठीक है।
मैं भी केयरलेस हो गया था, तुम्हें अपने वॉन्ड को ट्रीट करना चाहिए। टाइकिंग बोलता है ठीक है। टाइकिंग सोच रहा होता है अगर मुहाई जी ने मतलब रोका नहीं होता, हमें बचाया नहीं होता, तो शायद मैं कुछ फाइंड कर पाता। वो टेनमिंग सोच रहा होता है जो आइस अटैक था वो इतना भी डिफिकल्ट नहीं था अवॉइड करने के लिए, और इसे पता भी था कि कैसे डील करना है वाटर कंडेंसेशन demon के साथ। क्या ये मेरे को खुद किसी डेस्परेट सिचुएशन में डालना चाहता है क्या? फिर मैं आधे घंटे के बाद का सीन दिखाता है। मोहा जी बोलता है सभी सब कुछ फिनिश हो गया है, चलो आगे बढ़ते हैं। वो टेनमिंग सोच रहा होता है शायद डॉग फंक टाइकिंग को मेरी आइडेंटिटी के बारे में कुछ डाउट्स हैं, तो इसलिए मेरे को टेस्ट करना चाहता है। मेरे को अब थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा इसके लिए। जब नेक्स्ट टाइम मैं एबिस demon रीजन में आऊंगा तो ज्यादा अच्छा होगा अगर मैं अकेले काम करूं। मैं देखना चाहता हूँ कि मैं खुद ब खुद किस स्टेज में पहुंच पाऊंगा। फांग क्लैन का बोलता है टियानजिन तुम देख कहाँ पे रही हो, चलो चलते हैं। टियानजिन बोलता है ठीक है मैं आ ही रहा हूँ। वो सोच रहा होता है कि Luo Zhang से मिलने से पहले मेरे को और ज्यादा ट्रेन करना पड़ेगा ताकि ये जो सिचुएशन थी आज की ये कभी दोबारा ना आए। फिर दोबारा मेन स्टोरी स्टार्ट होती है। हमें टू ईयर बाद का सीन दिखाया जाता है स्काई स्पीड बोन टावर का। वहाँ पे Luo Zhang देख रहा होता है ऊपर की तरफ कुछ लाइट नीचे गिर रही होती है। Luo Zhang बोलता है कि ये लाइट ऑफ एडजेक्शन है। जियानलाओ बोलते हैं कि दो साल पास हो गए हैं, हमारी अपॉर्चुनिटी फाइनली आ गई है। जियू जो एग्जाइल्स है हर एक रेस के, वो वहां पे जाएंगे जहाँ पे वार्डन रेस पहले होती थी, मतलब जहाँ पे उनके बेस है। इस टाइम पे तुम रिस्पॉन्सिबल हो हमारे लोगों को यहाँ से निकालने के लिए जो इस वर्ल्ड को लीव करना चाहते हैं। उन्हें तुम पहले जिंग लू रेस के जो स्टार स्पिरिट बोन टावर है वहाँ पे लेके जाना, वहाँ पे वेट करना हमारी सक्सेस का, फिर हम साथ में इस वर्ल्ड को छोड़ के जाएंगे। वो Luo Zhang की तरफ मुड़ता है और बोलता है जियांगर तैयार रहो, जब भी लाइट ऑफ एडजेक्शन कंप्लीट हो जाएगी तो हम मिंगवी से और बाकियों से मिलने के लिए चल पड़ेंगे। Luo Zhang बोलता है ठीक है। फिर हम बाद का अगले दिन का सीन दिखाया था स्टार स्पिरिट बोन टावर का, वहां पे पहुंच जाते हैं। तभी कोई Luo Zhang का आवाज डालता है, वो फूचू और जियान होती है, जियो यून होती है। Luo Zhang बोलता है जियो यून फूचू काफी लंबे टाइम बाद हम मिल रहे हैं ना, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम मिड रैंक डिसोलेट god बन जाओगे इतने ज्यादा जल्दी। जियोन बोलती है कि टाइम किसी का भी इंतजार नहीं करता है, हमें जल्दी करनी पड़ेगी और कल्टीवेट करना पड़ेगा। फूचू already top rank true god बन गया है। तब मिंगवी वहां पे आ जाती है और बोलती है कि जो एग्जाइल्स है हर एक रेस के वो आ ही गए हैं, अब टाइम है यहाँ से चलने का। जियान लाओ बोलता है ठीक है। मिंगवी बोलती है कि जियोन और फूचू आगे चलो। जियोन बोलती है हाँ सभी फॉलो करो मेरे को एक्सट्रीम नॉर्थ की तरफ। फिर हमें एक्सट्रीम नॉर्थ का सीन दिखाते हैं, वहाँ पे ऐसे सीढ़ियाँ होती हैं, वो सभी वहाँ पहुंच जाते हैं। मिंगवी बोलती है क्या ये इस वर्ल्ड का एंड, अगर हम इस एरिया को पास कर लेंगे तो हम जा सकते हैं क्या? क्या वार्डन रेस के जो घर है वो यहाँ पे नहीं है इस वर्ल्ड में? फूचू बोलता है हाँ तुम सही बोल रहे हो। वो ऐसे अपने हाथों को क्रॉस मिलाता है और चेन्स को दिखा रहा होता है। मिंगवी बोलती है क्या हम फाइंड कर सकते हैं वार्डन रेस के घर को अगर हम इस रास्ते से जाएंगे तो? जियन बोलती है हाँ, पर मुझे लगता है वो प्रिपेयर होंगे पहले से ही। मिंगवी बोलती है कि हम भी प्रिपेयर हैं, चलो चलते हैं। वो ऐसे चल रहे होते हैं। एक घंटे के बाद हमें एक घंटे के बाद जियन बोलती है कि यही आगे ही है बस अब। फूचू बोलता है कि हमने पैसेज को पास कर लिया है तो अब सभी कर्स चेन को देख सकते हैं बिना मेरी एबिलिटी के। ऐसे हर जगह कर्स चेन नहीं दिखाई दे रही होती। Luo Zhang बोलते हैं तो कुछ ज्यादा अमेजिंग सा लग रहा है। एक इंसान बोलता है हमने फाइनली इस बेकार की प्लेस को फाइंड कर लिया, वो हंस रहा होता है। अब हमें सिर्फ प्लेटफॉर्म तक पहुंचना और इन कर्स चेन को तोड़ना है ना। वैसे आगे जाने लगा होता है तभी जियन बोलती है नहीं। तभी एक सर्कल में से कुछ मतलब एनर्जी टाइप बाहर निकलती है और इस इंसान को पूरी तरह से खत्म कर देती है। दूसरा इंसान बोलता है क्वीन मी मिंगवी बोलती है, अगर मेरी आईज मेरे को डिसीव नहीं कर रही है मतलब एक तरह से बेवकूफ़ नहीं बना रही है तो ये जो ब्लैक लिक्विड है, ये इरेजिंग वाटर है। जियाला बोलता है हाँ ये इरेजिंग वाटर है, ये सिर्फ़ स्पेस चैनल्स में ही हो सकता है, हमें ध्यान देना पड़ेगा, ऐसे स्पेस को हमने खोलना नहीं है। अच्छा मतलब स्पेस को खोला तो वो पानी गिरा इसके ऊपर। जियन बोलती है, उन्हें पहले से पता है कि हम आएँगे और उन्होंने काफ़ी सारे ट्रैप्स यहाँ पे सेट कर लिए होंगे, हम ऐसे ही बेवकूफ़ी वाली हरकतें नहीं कर सकते हैं, सभी मेरे को फॉलो करो। फिर आधे घंटे के बाद हमें दोबारा सीन दिखाया जाता है। एक इंसान बोलता है कि ये तो सिर्फ़ वेस्ट लैंड ही है, आगे तो कुछ भी नहीं है। दूसरा बोलता है कि पानी की आवाज़ आ रही है, आ कहाँ से रही है? मिंगू बोलती है, यहाँ पे चल क्या रहा है? जियन बोलती है कि ये हैवी सी वाटर है, ध्यान देना, ये हैवी सी वाटर को मैनिपुलेट कर रहे हैं हमारे ऊपर अटैक करने के लिए। तभी आगे से वाटर की ड्रॉपलेट्स आ रही होती हैं, वो फिर ऐसे ही एक तरह से शार्ड्स में कन्वर्ट हो रही होती हैं। मिंगू भी बोलती है, सब मेरे पीछे आ जाओ, वो एक शील्ड टाइप को क्रिएट कर लेती है। वो बोलती है, मैं ऐसा नहीं करते रह सकती हूँ मतलब हमेशा तक। यहाँ पे कुछ ज़्यादा वाटर एरोज हैं जायोन ये आ कहाँ से रहे हैं? जियन बोलती है कि जो हैवी सी वाटर है, वो हैवी वाटर क्रॉस बो से शॉट किए जा रहे हैं। मुझे पता नहीं कौन उसे कंट्रोल कर रहा है, पर वो यहीं पे कहीं पे छुपे होंगे हमें स्नाइप करने के लिए। मिंगू बोलती है अच्छा ऐसी बात है, जियान लो प्लीज़ जियान लो बोलते मैं समझता हूँ फू और चीव मेरे साथ आओ। वो दोनों बोलते हैं, ठीक है, वो आगे की तरफ़ मूव कर रहे होते फिर आधे घंटे के बाद हमें सीन दिखाता है। एक इंसान बोलता है कि जो वाटर एरोज है वो चले गए हैं। दूसरा बोलता है, क्या वो सक्सेसफुल रहे? तभी जियान लो वगैरह आ रहे होते हैं, उन्होंने एक इंसान को पकड़ा होता है। जियान लो नीचे फेंक देता है उसे और बोलता है कि लुयू, ये तो लुयू जियांग रेस का है, ये यहाँ पे क्या कर रहा है? मतलब बाकी बोल रहे होते हैं। जियान लो बोलता है कि इसके अलावा होंकाई अर्थफिंड रेस का, यिनलिन नाइन आइज़ रेस का, उन दोनों को मैंने मार दिया है। ऐसा लग रहा है कि स्मॉल प्लेसेस भी मतलब जो स्मॉल रेसेस थी वो भी इस प्लेस में एंटर हो चुकी हैं। मिंगवी बोलती है तो यानलाई भी यहाँ पे है। वो जो होता है स्मॉल रेस का, वो बोलता है ब्रदर यानलाई नेचुरल यहाँ पे होगा। मिंगवी बोलती तो क्या हुआ, वो मेरे सामने कुछ नहीं कर सकता है, मैं उससे ज्यादा पावरफुल हूँ। पर मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम एग्जाइल्स इतने बेवकूफ होगे कि जुआनियन रेस को फॉलो करोगे। वो स्मॉल रेस का बोलता है तो क्या तुम हमारे बारे में कुछ भी नहीं सोचते हो, तुम बड़ी रेसेस हमेशा में दबा के रखते थे, एक एक स्टेप लेके तुम्हारे पास चांस मिल गया यहाँ से भागने का, पर तुमने कभी हमें साथ में ले जाने की सोची। तुम्हें सच सच बताऊं, मुझे पता है कि वार्डन रेस हम यहाँ से जाने नहीं देगी, अगर हम तुम्हें मार भी देंगे, पर अगर हम नहीं जा पाएंगे तो तुम भी यहाँ से नहीं जा सकते हो। वैसे एनर्जी को रिलीज कर रहा होता है अपनी और बोलता है कि तुम भी यहाँ पे मरोगे, तुम सब यहाँ पे मरोगे, कोई भी यहाँ से भाग नहीं सकता है। वो एक तरह से सेल्फ डिस्ट्रक्ट होने लगा होता है। Luo Zheng बोलता है क्या कर रहा है? दूसरा बोलता है मतलब नाइनली रेस का एग्जाइल कि अपने आप को फोड़ देना चाहता है, मतलब डिस्ट्रक्ट करना चाहता है। कितना सा बेवकूफ है वो। जो एग्जाइल होता है वो उसकी एनर्जी को एक तरह से सील ही कर देता है। Luo Zheng सोच रहे थे कितना ज़्यादा पावरफुल मेथड है ये। Soul sealing destruction true meaning नहीं है क्या? ये तो देखने में अमेजिंग है एक तरह से। सो गाइस एपिसोड नंबर 511 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करो, नहीं लाइक कर दो, शेयर कर दो, साथ कमेंट करके बता अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।